वेलकम अमर सर योटूब चैनल इस पर आप समों का स्वागत है आज हम लोग आईवी पियर्स क्लर्ट प्री 2019 के लिए मिस्सेलेनियस वर्ड प्रॉब्लम्स के कुछ शांदार कुष्टिन करने जा रहे हैं इसी तरह की कुष्टिन्स एक्जाम में आएंगे तुरंद कैसे बनाया जाएं प्रेस्ट अप्रोच के साथ यह आप देखेंगे आई सबसे पहले देखी थ्री फिफ्थ पार्ट अप अपर किरोशन टिन इस फिल्ड कोई किरोशन टिन है थ्री फिफ्थ फिल है बरा जाता है if six bottles are taken out of it and three bottles are filled again then half of the tin is full what is the capacity of the tin in terms of bottle not liter अप्रोच होगा three fifth sixty percent full है half left होता है fifty percent बसता है ten percent उड़ गया six liter निकला three liter आ गया तो निकला कितना three bottles six bottles three bottles six bottles निकला three letters टाला three letters six minus three three bottles निकला ten percent means three bottle hundred percent means how much thirty bottles answer होगा कि नहीं अब मैं सम्झाता हूं क्योंकि समझना तो सबों को है देखिए ऐसा है यह हमारा कंडेनर है इसमें sixty percent filled है भरा हुआ है sixty percent filled है ओके इसमें से अगर six bottles जाएंगे six bottles अगर निकले और three bottles आए तो इसका मतलर net result क्या हुआ six minus six plus three यानि minus three three bottles निकलेंगे नहीं और दरसल ऐसा होने से जो बच जाता है वो 50 percent है तो यही 10 percent का जो difference है यही three bottles है ना 10 percent is equivalent to three bottles जो 100 percent means capacity is how much जिधर से बोली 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 10 times जिधर से बोली 10 times यानि thirty bottles Tesli च्भ mils बाह, अच्छा कोश्चिन था ना, ऐसा ही कोश्चिन आएगा, और आपको कोशिस करना है कि पेन पेपर का कम से कम इस्तेमाल करना पड़े, आई, next question कि उसी है, Aditya spends 40% of his monthly income on food items and 50% of the remaining on clothes and conveyance. He saves one-third the remaining amount after spending on food, clothes and conveyance. If he saves up his 19,200 every year, what is his monthly income? बताँ, लेकिन, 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 monthly income, all, all variables should be monthly. But the given, given, given variable is 19,200 per year, 12 months में, 12, 1600. 12, one-time, six-time, yes, 1600. Saving हुआ, monthly, 1600. 40% गया, 60% बच्चा, उसका 50%, 30% गया, 30% बच्चा, 30% का 1-third, 10% सेफ्स. यानि 10% equivalent to 1600, 100% में, हाँ बच्चा, पोदेगाना, 16,000. सीधा अंसर, जदे बच्चा, अब मैं समझाता हूँ, समझाता हूँ. देखे, ऐसा है, बताता हूँ, ऐसे, कि यह है monthly income. इसका, इसका सबसे पहले, 40%, यानि कि 40, यह कहां गया? यह खर्च करता है, food items में, food items में, तो 40% निकलने के बाद, क्या बचेगा? 60, यह 60, 60, और इसका फिर 50%, इसका 50% किस पर है, food के बाद? तो clothes and conveyance, clothes and conveyance, तो इसमें से भी 50% निकल गया, तो 60 कि 50%, यानि 30 निकल गया, यानि 30 बचा, और इसका सीदा सीदा 1 third, यानि कि 10, यानि कि 10, जिसे सेमी, और जो बचा है, 10%, अनुल जो था न, 192, 100, ये मन्थली हुआ, ये, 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 1600, तो 100% माने क्या? ये मन्थली सेविंग, मन्थली सेविंग, हमने कनवर्ट किया, इसलिए नीचे निकलेगा मन्थली इंकम, बोली, निकलेगा कि नहीं, इदर से बोली, इदर से बोली, 10 ताइम्स, ये दर से भी 10 ताइम्स, यानि की रुपीज, 16,000, ठीक है? यानि सी, एक बार देख लिजी ठीक से, चलें इसके पाद 3rd कॉस्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् 3rd number question है, cost price of articles A and B are Rs.X and Rs.X plus 200 respectively. Articles A and B were sold at loss of 10% and 20% respectively. If the overall loss incurred was Rs. 115, what is the value of X? 10% और 20% अगर XX होता तो 30% लॉस होता की नहीं थोड़ा और लॉस हो गया क्योंकि 200 और इंवेस्ट किये थे 20% मतलब 40 रुपीज 40 रुपीज हटा दीजेना 150 में तो 75 यानी 30% में 75 तो 10% माने 25 तो 100% माने 2500 100% माने 250 बिना लिखे आप सौल कर सकते हैं लेकिन मैं दिखाता हूं की क्या और कैसे लिखे 10% लॉस होता है अग्स पर प्लस 20% लॉस और अग्स प्लस 200 और टोटल लॉस है 111 तरिकले 20% और 10% 30% तरिकले 30% अग्स और 20% का मतलब 40 को लेक्स कर देते हैं तो 75 अगर हम 10% को 25 बोलें तो 100% अग्स को क्या बोलेंगे बोलेंगे 250 ना बोलेंगे यही बिना पेन पेपर की किया गया यह नमबर अग्स आप चाहे तो डिटे लेक लेजिए लेक लेजिए कि यह प्लस है 20% of x है प्लस 20% 40 है is equal to 1.5 है 10% of x है लेक्सकते हैं लेकिन लिखना लेकी clear और इसके बाद एक और कॉस्चन की उजाते हैं इसी तरह का है पढ़ता हूं इफ A and B invested रुपी आक्सल रुपी एक्स प्लस 300 at SI at the rate of 10% परेम for 2 years and got rupees 1060 as interest then what is the value of x simple interest करेट है 10% से तो 2 years में 20% मिलेगा आप बेलीजे आप बेलीजे आप का पैसा जितना है मेरा भी उतनी है थोड़ा और है 20% मेरे पैसे पर 20% आपके पैसे पर तो 40% ने मिल जाएगा अप्लस थोड़ा पर पैसा ने 300 का 20% 60 अटा देगे क्योंकि उएट करके 1000 60 आपके 1000 40% मिलेगा पैसे थोड़ा पैसे थोड़ा पैसा ने ऊड़ी इस एंसर दिखाता रॉड़ा असल में सवक्रिण का आप्रोच है 20% आप पैसे प्रह्स्थे परसंट आफ पैसे प्लस्वाइड प्लस्पर्स्थे थोड़ा थोड़ा थीन देट एट कोइक से है थोड़ा थोड़ा है 40% of x plus 60 is equal to 1060, 60 less किजी, 40% मतलब क्या होता है? आप मुझे बताईए, 100% मतलब क्या होता है? देखे देखे, या इसका 25 ताइम्स हा है कि नी? 100% is equivalent to what? What? 2.5 ताइम्स हाना? 2.5 ताइम्स? 2.5 ताइम्स होता है कि नी? यानी कि रुपीज 2500, x is equal to रुपीज 2500, बोली होगा? देखे, मुझे पूरी उम्मीद है कि इस सेशन को आप्टेंग जोई किया होगा? ऐसे questions में accuracy को maintain करते हुए, fast कैसे बनाएंगे, that's the point. Okay, all the best.